हाँ हँसी बन गए हाँ नमी बन गए तुम मेरे आसमां मेरी ज़मीं बन गए।
तो hello guys, welcome to my YouTube channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि गाइस आप कुछ इस तरीके का frame style love status video कैसे बना सकते हो। तो गाइस जिस तरीके का वीडियो आपने प्रीव्यू में देखा है, अगर आप भी इस तरीके का वीडियो बनाना चाहते हैं तो गाइस इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, जिसमें कि मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा कि इस तरीके का आप स्टेटस वीडियो बना सकें। तो गाइस इस वीडियो को बनाने के लिए आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ने वाली है जिसका नाम है kinemaster. तो गाइस आपको kinemaster ऐप को डाउनलोड कर लेना है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद गाइस करना ही क्या है, यहाँ पे आपको अपना kinemaster ऐप को ओपन कर लेना है। तो जैसा गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैंने अपना kinemaster ऐप को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद गाइस आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो गाइस आपको यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सोलह बाई नौ का साइज सिलेक्ट करना है और क्रिएट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही गाइस आप क्रिएट पे क्लिक करोगे तो आप सीधे मीडिया पे आ जाओगे। मीडिया पे आने के बाद गाइस करना क्या है, सिंपली गाइस आपको यहाँ पे एक ये वाले वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप Background video को डिस्क्रिप्शन से जाकर डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के बाद गाइस करना क्या है, इसकी लेंथ को अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। जितना आप वीडियो बनाना चाहें उतनी लेंथ को आपको वहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे ट्रिम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, trim to right of plate करके इसका एक्स्ट्रा भाग आपको कट कर देना है। कट करने के बाद गाइस करना ही क्या है, यहाँ पे आपको अपनी एक फ़ोटो पीएनजी को ऐड कर लेना है। तो फ़ोटो पीएनजी को ऐड करने के लिए आपको लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक कर देना। और मीडिया पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे एक कपल पीएनजी को ऐड कर लेना। तो यहाँ पे गाइस आप इस तरीके का पीएनजी अपना पिक्सार्ट से जाके बना लेना और इस तरीके से आपको यहाँ पे पीएनजी को आपको जूम करके यहाँ पे ऐड कर लेना है। यहाँ पे ऐड करने के बाद गाइस करने क्या है, इसकी लेंथ को खींच के आपको यहाँ पे लास्ट तक आपको लेके चले जाना है। लास्ट तक लेके जाने के बाद गाइस स्टार्टिंग पे आना है और यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है, then media पे क्लिक कर देना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे एक ये वाला पीएनजी का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से आके इसको डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के बाद इस तरीके से आपको यहाँ पे जूम करके आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद गाइस करने के सिंपली गाइस इसकी लेंथ को आपको लास्ट तक कर देना है। और लास्ट तक करने के बाद करने क्या है गाइस, आपके इस पीएनजी के ऊपर फिर से क्लिक करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना, इसको डुप्लीकेट कर लेना है। और डुप्लीकेट करने के बाद गाइस आपको इसको इस तरीके से रोटेट कर लेना है आपको। और रोटेट करने के बाद इसको हल्का सा जूम करना है और जूम करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे को और कुछ इस तरीके से ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा और जूम कर लेना और इस तरीके से आपको यहाँ पे इसको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद गाइस टिक करना है और यहाँ पे स्टार्टिंग पे आके आपको लेयर पे क्लिक करना है, then media पे क्लिक कर देना। और मीडिया पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे ये frame Png का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से आके इसको डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के बाद गाइस इसको हल्का सा जूम करके आपको यहाँ पे इस तरीके से ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे गाइस अपने हिसाब से इसको ऐड कर लेना। ऐड करने के बाद करने क्या है, आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है, इसको सेंड टू बैक कर देना है। सेंड टू बैक करने के बाद गाइस आपको इस frame Png की लेंथ को खींच के लास्ट तक आपको कर देना है। लास्ट तक करने के बाद स्टार्टिंग पे आना है गाइस आपको। स्टार्टिंग पे आने के बाद गाइस करने क्या है, सिंपली इस grass png के ऊपर फिर से क्लिक करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना और आपको इसको डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट करने के बाद गाइस आपको इसको उठा के यहाँ पे आगे को लेके आना है और लेके आने के बाद आपको यहाँ पे पहले रोटेट वाले ऑप्शन पे जाना है और इसको इस तरीके से रोटेट कर देना है। रोटेट करने के बाद यहाँ से बैक होना है और बैक होने के बाद कुछ इस तरीके से इसको रोटेट कर देना है। इस तरीके से रोटेट करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद यहाँ से बैक होना है और बैक होने के बाद गाइस करने क्या है, स्टार्टिंग पे आना है और यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना, then आपको मीडिया पे क्लिक कर देना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे अपनी एक फ़ोटो को ऐड कर लेना है, तो अपना कपल फ़ोटो ऐड कर लेना है या आप अपना कोई भी फ़ोटो को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद इसको छोटा करना है और इस तरीके से आपको यहाँ पे लेके आना है और लेके आने के बाद इस फ्रेम के ऊपर आपको यहाँ पे इस तरीके से लेके आना है। थ्री डॉट भी क्लिक करना और इसको सेंड टू बैक करके यहाँ पे इस फ्रेम पे आपको अच्छे से इस तरीके से ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद गाइस करने के इसको सही से सेट करना है, तो आपको यहाँ पे इस तरीके से इसको हल्का सा और छोटा कर देना है। इस तरीके से छोटा कर लेना और छोटा करने के बाद यहाँ पे जो एक्स्ट्रा भाग आ रहा है तो क्रॉपिंग पे जाना है और इस तरीके से इसको यहाँ पे क्रॉप कर देना है। तो इस तरीके से इसका एक्स्ट्रा भाग आपको क्रॉप कर देना है और क्रॉप करने के बाद गाइस देख सकते हो ये फोटो फ्रेम पे सही से ऐड हो गया है। सही से ऐड होने के बाद इस फोटो को ऊपर क्लिक करना है और इसकी लेंथ को खींच के गाइस आपको लास्ट तक लेके चले आना है। लास्ट तक लेके आने के बाद स्टार्टिंग पे आना है और फिर से लेयर पे क्लिक करना है गाइस आपको और मीडिया पे क्लिक कर देना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी अगली फ़ोटो को सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद इस तरीके से इसको छोटा कर लेना है और छोटा करने के बाद फ्रेम के ऊपर लेके आना है और थ्री डॉट पे क्लिक करके सेंड टू बैक करना है और सेंड टू बैक करने के बाद इस फोटो को भी आपको फ्रेम के अंदर सही से ऐड कर देना है। तो इस तरीके से अपनी फ़ोटो को अपने हिसाब से सेट कर लेना। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक्स्ट्रा भाग ऊपर की ओर थोड़ा सा दिख रहा है, तो आपका जो भाग जहाँ पे ज़्यादा दिखाई दे रहा हो आपको वहाँ पे क्रॉपिंग पे जाके इस तरीके से अपना फ़ोटो को क्रॉप करके सेट कर लेना है। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो हल्का से इसको इस तरीके से मैं जूम करके यहाँ पे सेट कर दे रहा हूँ और यहाँ पे नीचे को और भी आ रहा है, तो इसको इस तरीके से अपने फ़ोटो को अपने हिसाब से इसको क्रॉप करके सेट कर लेना है। सेट करने के बाद इसकी लेंथ को खींच के आपको लास्ट तक लेके जाना है और लास्ट तक लेके जाने के बाद गाइस करना ही है, फिर से आपको यहाँ पे स्टार्टिंग पे आ जाना है। स्टार्टिंग पे आने के बाद गाइस आपको फिर से लेयर पे क्लिक करना है, then media पे क्लिक कर देना। मीडिया पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे अपनी एक और फ़ोटो को ऐड कर लेना है। फ़ोटो ऐड करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से इसको भी छोटा करना है और इसको इस तरीके से हल्का रोटेट करना, थ्री डॉट भी क्लिक करना है, सेंड टू बैक कर देना है आपको। और सेंड टू बैक करने के बाद इसको हल्का सा छोटा करके आपको यहाँ पे फ्रेम के अंदर सही से इस फोटो को ऐड कर देना है। तो इस तरीके से देख सकते हो मैंने यहाँ पे इस फोटो को सही से ऐड कर दिया। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा भाग आएगा तो आपको क्रॉपिंग पे जाके इस तरीके से इसको क्रॉप कर देना है और यहाँ से आपको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद इसकी लेंथ को खींच के आपको लास्ट तक लेके जाना है और लास्ट तक लेके जाने के बाद स्टार्टिंग पे आ जाना है। स्टार्टिंग पे आने के बाद गाइस लेयर पे क्लिक करना है आपको और मीडिया पे क्लिक कर देना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद करने क्या है गाइस, सिंपली आपको यहाँ पे एक लिरिक्स वीडियो का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से आके इसको डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद गाइस करने के सबसे पहले ट्रिम वाले ऑप्शन में क्लिक करना और यहाँ पे जो वाटर मार्क आ रहा है गाइस आपको वहाँ पे इस तरीके से ट्रिम टू राइट और ट्रिम टू लेफ्ट कर देना है, तो जिससे कि इसका जो वाटर मार्क आ रहा है वो आपका यहाँ पे कट हो जाएगा। कट होने के बाद करने के इस लिरिक्स को हल्का सा जूम करके आपको यहाँ पे ऐड करना है और नीचे ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे चले आना है। ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे जाके आपको इसको स्क्रीन कर देना और इसको इस तरीके से सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से बैक होना है आपको, नीचे सिंपली इसकी एडजस्टमेंट पे चले जाना है। एडजस्टमेंट पे जाने के बाद कॉन्ट्रैक्ट्स को बढ़ाना है, सिचुएशन बढ़ा देना है, यहाँ से आपको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद लास्ट के ऑप्शन पे आना है, ट्रिम के ऑप्शन में क्लिक करना, ट्रिम टू राइट प्ले करके इसका एक्स्ट्रा भाग आपको कट कर देना है। एक्स्ट्रा भाग कट करने के बाद करने के गाइस सिंपली आपको यहाँ पे इस वक्त इस तरीके से टिक कर देना है और यहाँ पे इस वाली पेंजी के ऊपर क्लिक करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना, इसको डुप्लीकेट कर लेना है आपको और डुप्लीकेट करने के बाद उठा के लेके आना है और इसको आपको यहाँ पे इस तरीके से रोटेट कर देना और रोटेट करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे इसको ऐड कर देना है। तो इस तरीके से गाइस इसको अपना रोटेट कर लेना और रोटेट करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे इसको ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद टिक करना है, टिक करने के बाद स्टार्टिंग पे आके लेयर पे क्लिक करना है, then आपको मीडिया पे क्लिक कर देना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे एक ये वाला टेम्पलेट वीडियो का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से आके इसको डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद नीचे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे इसको फुल स्क्रीन पे इस तरीके से ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद गाइस आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ पे नीचे का और ब्लेंडिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे जाना है, इसको आपको स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद यहाँ से बैक होना है और बैक होने के बाद एडजस्टमेंट पे जाना है आपको, इसका कॉन्ट्रैक्ट्स को हल्का बढ़ा देना है और बढ़ाने के बाद इसका सिचुएशन भी हल्का बढ़ा देना है और नीचे यू का ऑप्शन मिलेगा तो आपको यहाँ पे यू के ऑप्शन पे जाके इसका कलर भी अपना चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर रखना चाहें अपने हिसाब से इसका कलर अपना कर देना। तो यहाँ पे इस तरीके से मैं इसका कलर रेड कर दे रहा हूँ और रेड करने के बाद यहाँ से मैं बैक हो जा रहा हूँ, आपको बैक हो जाना है और इस ऑडियो के ऑप्शन पे जाके इसका ऑडियो आपको म्यूट कर देना है। ऑडियो म्यूट करने के बाद इसके लास्ट पे आना है। लास्ट पे आने के बाद ट्रिम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, trim to right of plate करके इसका एक्स्ट्रा भाग आपको कट कर लेना है। एक्स्ट्रा भाग कट करने के बाद स्टार्टिंग पे आना है और लेयर पे क्लिक करना, देन आपको मीडिया पे क्लिक कर देना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे ये वाला फुल स्क्रीन Border png का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से आके इसको डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के बाद आपको इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है, इसको आपको फुल स्क्रीन पे ऐड कर देना है। फुल स्क्रीन पे ऐड करने के बाद करनी क्या है, इसकी लेंथ को खींच के गाइस आपको लास्ट तक कर देना है। और लास्ट तक करने के बाद लास्ट तक करने के बाद गाइस सिंपली आपको स्टार्टिंग पे आ जाना है। स्टार्टिंग पे आने के बाद गाइस देख सकते हैं वीडियो बन के कम्प्लीट ही तैयार हो गया है। तो यहाँ पे मैं गाइस आपको इसको ओपन करके एक बार दिखा देता हूँ किस तरीके से बना है। तो जैसा गाइस देख सकते हैं वीडियो काफ़ी कमाल का बन गया है। तो गाइस इस वीडियो को सेव करने के लिए आपको करने क्या है, इस एरो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद एक हज़ार अस्सी रेशो सेलेक्ट कर लेना, ब्राइटनेस हाई कर लेना है और सेव अस वीडियो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही सेव अस वीडियो के ऊपर क्लिक करोगे तो गाइस आपका वीडियो सेव होने लगेगा। तो जैसे ही ये लाइन पूरी हो जाएगी तो गाइस आपका वीडियो बन के गैलरी पे सेव हो जाएगा।